हेलो एवरीवन, बच्चों आप लोगों को कहानी सुननी अच्छी लगती है? तो आइए मैं आपको एक कहानी सुनाता हूं। The farmer's wife and a crow, यानी किसान की पत्नी और एक कौआ। तो देखते हैं कहानी, सुनते हैं कहानी। Once upon a time there lived a farmer and his wife in a village. एक समय की बात है कि एक किसान और उसकी वाइफ एक गांव में रहते थे। The farmer grew vegetables on his farm. जो किसान था वो सब्जियां उगाता था अपने खेत में। His wife sold them in the market. और उसकी वाइफ मार्केट में उन सब्जियों को बेच देती थी। One day the farmer's wife went to sell vegetables in the market. तो बच्चों क्या हुआ एक दिन कि किसान की पत्नी सब्जियों को लेकर बाजार में गई सब्जियों को बेचने। The money which she earned from selling the vegetables she bought some eggs. तो जो पैसा मिला था, रुपया मिला था उनको सब्जियों को बेचकर, तो उन्होंने क्या किया, कुछ अंडे खरीद लिए। इसके बाद वो अपने घोड़े पर बैठी, उस पे बास्केट को रखी जिसमें अंडा भरा हुआ था, और उसको लैप में रख के अपने घर के लिए रवाना हो गई। देखिए किसान की पत्नी सब्जियों को मार्केट में बेच रही हैं। She was very excited with the profits made during the day. तो उस दिन उनको सब्जियों को बेच करके काफी इनकम हुई थी, काफी प्रॉफिट हुआ था, उससे बहुत खुश थी, एक्साइटेड थी और घोड़े को भी बहुत केयरलेसली यानी सावधानी से नहीं चला रही थी, सावधानी से नहीं बैठी थी उस पे से घोड़े पर, बहुत केयरलेसली राइडिंग कर रही थी और कुछ सोच रही थी। सोच ये रही थी कि जो पैसा वो कमाई हैं उससे वो क्या चीज खरीदेंगी। तो अचानक क्या हुआ कि बास्केट ग्राउंड पे गिर गया और जितने अंडे थे वे सारे फूट गए। इससे किसान की पत्नी बहुत दुखित हो गई। तो ऊपर एक कौवा बैठा हुआ था पेड़ पर। उन्होंने कौवे को देखा और कौवा कांव कांव कर रहा था, तो बहुत तेज बोली, मूर्ख, तुम्हारी वजह से, तुम्हारे शोर करने की वजह से अंडा जमीन पे गिर के फूट गया।
देखिए, किसान की पत्नी इस कौवे को ब्लेम कर रही हैं कि तुम्हारी वजह से मेरे अंडे जमीन पे गिर गए। किसान की पत्नी और एक कौआ। तो कौआ बोला, lady you were not careful while riding, कि श्रीमती जी, लेडी, आप जब घोड़े को राइड कर रही थी तो आप केयरफुल नहीं थी, केयरलेस थी, आप सावधानी से नहीं चल रही थी और आप कुछ सोच रही थी, इसके वजह से आपके अंडे जमीन पे गिर के नष्ट हो गए। आपको मुझे ब्लेम नहीं करना चाहिए, बल्कि ये आपकी कमी थी जिसके वजह से आपको ये दिन देखना पड़ा। तो जो फार्मर की वाइफ है, किसान की पत्नी, वो कही, अरे ये कैसे जानता है कि मैं क्या सोच रही थी। उसको बहुत अपने पे शर्म आई और अपने व्यवहार पे शर्म आई और उसने कुत्ते से माफी मांगी, माफ कीजिएगा, उसने कौवे से, क्रो से माफी मांगी कि मुझसे भूल हो गई जो मैंने तुम्हें भला बुरा कहा। तो ये कौवा है क्रो और ये लेडी है किसान की पत्नी, ये फूटे हुए अंडे हैं। तो इसको यानी किसान की पत्नी को बहुत दुख हुआ और अपने ऊपर पछतावा हुआ, पछतावा हुआ कि मैंने क्यों गलत इल्जाम इस क्रो पे लगाया है। तो बच्चों, इससे शिक्षा ये मिल रही है कि हमें अपनी गलतियों के लिए दूसरों को ब्लेम नहीं करना चाहिए। अब हम आते हैं क्वेश्चन आंसर्स पे। पहला क्वेश्चन है, who grew the vegetables and where. सब्जियां कौन उगाता था और कहां उगाता था? तो द फार्मर, जो किसान है वो उगाता था। The farmer grew the vegetables in the farm. Second question है, who was riding carelessly and what things he was dreaming of. कौन राइडिंग कर रहा था केयरलेसली और क्या सोच रही थी? तो इसका आंसर है the farmer's wife was riding carelessly. Third question है, whom the farmer's wife blamed for broken eggs. किसान की वाइफ ने किसको ब्लेम दिया अंडे टूटने पे? तो आंसर है सी ब्लेम्ड द क्रो। किसान की वाइफ ने कौवे को ब्लेम दिया। फोर्थ क्वेश्चन है, what did the farmer's wife realise in the end. किसान की पत्नी को अंत में क्या महसूस हुआ?
उनको महसूस हुआ, the crow said true, कि जो कौवा है वो सही कह रहा है कि हमें अपने गलतियों के लिए दूसरों को सजा नहीं देनी चाहिए। हमें सोचना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं और यदि हम कोई गलती कर रहे हैं तो हमें तुरंत माफी मांग लेनी चाहिए। किसी से भी कोई गलती हो जाए तो तुरंत बोल देना चाहिए सॉरी। इससे आप छोटे नहीं होंगे बल्कि बड़े होंगे। कुछ भी गलती कीजिए तो हमेशा माफी मांग लिया कीजिए।